नमस्कार दोस्तों, ये हमारा ms paint का वीडियो नंबर थ्री है। चलिए शुरू करते हैं। पिछले वीडियो हमने सीखा था ये शेप का यूज़ करना। जैसे यहाँ पे स्टार है तो हम स्टार बना सकते हैं, यहाँ पे ट्रायंगल है तो यहाँ से हम ट्रायंगल बना सकते हैं। कलर चेंज करना तो यहाँ से हम कलर भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे अगर एरो है तो आप यहाँ से आप एरो बना सकते हो। देखिए यहाँ पे अगर क्लाउड है तो यहाँ से आप क्लाउड बना सकते हो। ये हम पिछले वीडियो हम सीख चुके हैं। आज हम सीखेंगे दोस्तों कर्व टूल और इसका नाम है पॉलीगन टूल, इनका यूज़ करना, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट टूल है। चलिए सीखते हैं। अगर इनको हमें डिलीट करना है तो रबड़ से हम इसको मिटाएंगे तो बहुत टाइम लगेगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सिलेक्ट पे क्लिक करेंगे और सभी को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से डिलीट का बटन दबा देंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। इतना ही आसान है इसको डिलीट करना। उसके बाद एक और चीज़ सिखाता हूँ मैं आपको दोस्तों। जैसे सर्कल है, सर्कल यहाँ पर है, इसको मुझे मूव करना है यहाँ से यहाँ पर। अभी ये सिलेक्ट है तो आप इसको मूव कर सकते हो। देखिए अगर मैं बाहर क्लिक कर दूंगा तो ये सिलेक्शन हट जाएगा। अब मुझे इसको यहाँ से उठा के यहाँ मूव करना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, पहले यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा सिलेक्शन पे। आप इसको सिलेक्ट करोगे आप और फिर इसको उठा के कहीं भी देखिए आप बड़ी आसानी से रख सकते हो। तो इसको बोलते हैं शेप को मूव कैसे करते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक होता है हमारा कर्व टूल, एक होता है हमारा पॉलीगन टूल। ये सीखते हैं। पहले देखिए पॉलीगन टूल क्या होता है। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो देखिए मैंने एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ किया, इसको बोलते हैं स्टार्ट पॉइंट, इसको बोलते हैं एंड पॉइंट। ये देखिए एंड पॉइंट ये है, मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, देखिए ये मेरे पीछे पीछे चल रहा है। मैं जहाँ भी क्लिक करूँगा देखिए मेरे पीछे पीछे ये अब देखिए चलता रहेगा। इसका नाम है पॉलीगन टूल। ये से फिनिश कब होगा, जब मैं इसको स्टार्ट पॉइंट से मिला दूंगा इस तरह से, तो देखिए शेप ये हमारा फिनिश हो जाएगा, सिलेक्ट हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं दोस्तों पॉलीगन टूल। ये आपके बहुत ही काम आता है ड्राइंग या डिजाइन बनाने के लिए, आगे हम सीखेंगे। अब देखिए एक होता है हमारा कर्व टूल। ये क्या होता है, जैसे यहाँ पे क्लिक किया आपने, इसको देखिए आप एक लाइन आपने बनाया, शिफ्ट के साथ अगर लाइन बनाओगे तो लाइन बिल्कुल सीधी आती है। इसको आप मूव कर सकते हो दो बार, देखिए एक और ये दो, देखिए इस तरह से आप इसको कर्व कर सकते हो। तो इसका मैं यूज करके कुछ बना के दिखाता हूँ मैं आपको। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, शिफ्ट के साथ मैंने एक लाइन बनाई, देखिए फिर इसको हम ऐसे करेंगे, कर्व करेंगे थोड़ा सा, एक बार और करेंगे क्योंकि ये दो बार होता है, तो इसको हमने कर्व कर दिया। अभी जो सिलेक्शन है ना ये आपको हटाना पड़ेगा। जब तक ये आप नहीं हटाओगे तब तक आप यहाँ से लाइन ड्रॉ नहीं कर सकते हो। तो इसको हटाने के लिए क्या करना है आपको, बाहर क्लिक करना है, शिफ्ट के साथ ये लाइन ड्रॉ करते हैं दोबारा, देखिए इसको मैंने मिला दिया। अब इसको यहाँ से कर्व करके इस तरह से करना है आपको, देखिए ये इस तरह से। फिर क्या करना है आपको, यहाँ पे क्लिक करना है, इसका नाम है सिलेक्शन, इसको आप सिलेक्ट करोगे इस तरह से, इसको उठा के ऊपर रख देना, फिर करना कॉपी और फिर पेस्ट। फिर आप इसको देखिए यहाँ से मिला सकते हो इस तरह से। अभी देखिए ये वाला कोना और ये वाला कोना नहीं मिल रहा है, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जाना आपको, देखिए जहाँ पे छोटा सा एरो दिख रहा है, यहाँ पे हम जाएंगे और ट्रांसपेरेंट पे क्लिक कर देंगे। तो अब देखिए आप इसको मिला सकते हो बड़ी आसानी से। तो इसको हमने ऐसे मिला दिया है, देखिए। अब हम दोबारा पेस्ट करेंगे क्योंकि हमने कॉपी कर रखा है, पेस्ट करेंगे एक और, देखिए इसकी कॉपी आ चुकी है।
देखिए इसकी एक और कॉपी यहाँ पे देखिए आ चुकी है। अब क्या करना है, आपको इसको रोटेट करना है, तो यहाँ पे क्लिक करोगे और इसको यहाँ से रोटेट कर दोगे तो ये रोटेट हो जाएगा। जब आप इसको रोटेट करोगे ये हल्का सा कट जाता है, तो इसको पकड़ के आप इसको ठीक कर देना इस तरह से, हल्का सा खींचोगे ठीक हो जाएगा। फिर इसको आप यहाँ पे मिला देना, ठीक है दोस्तों। फिर आप इसको कॉपी कर लेना और दोबारा पेस्ट कर देना। देखिए यहाँ पे ये रोटेट होके आ जाएगा, तो हम इसको यहाँ पे लगा देंगे। अब हमें कलर करना है इसके अंदर, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ से हम कोई भी कलर इसके अंदर देखिए बड़ी आसानी से कर सकते हैं। जो भी आपको पसंद है वो कलर यहाँ से आप कर सकते हो। देखिए अब यहाँ पे क्लिक करोगे, इसको सिलेक्ट करोगे, अगर आपको थ्री डी इफेक्ट देना है इसके अंदर तो शिफ्ट का बटन दबाइए और इसको थोड़ा सा मूव करिए। देखिए इसके अंदर आपको थ्री डी इफेक्ट दिखाई देगा। देखिए इस तरह से। अगर हमें कॉपी पेस्ट करना है इसका और, तो यहाँ पे इसको हम सिलेक्ट करेंगे, कॉपी पे क्लिक करेंगे और पेस्ट पे क्लिक करेंगे। देखिए इसकी एक और कॉपी आ जाएगी। दोबारा पेस्ट करेंगे, देखिए इसकी एक और कॉपी आ जाएगी। जितनी बार पेस्ट करोगे इतनी कॉपी इसकी आती रहेगी इस तरह से। देखिए जितने बार ये आप कॉपी पेस्ट करोगे, देखिए यहाँ पे इतनी इतनी कॉपी इसकी आती रहेगी। पेस्ट कर रहा हूँ, देखिए कितनी सारी कॉपी यहाँ पे आ रही है। तो इस तरह से आप कोई भी डिजाइन देखिए दोस्तों क्रिएट कर सकते हो। ये था हमारा दोस्तों कर्व टूल का कैसे यूज करते हैं, और ये था हमारा पॉलीगन टूल। इसमें हमने सीखा दोस्तों कर्व टूल का यूज करना, पॉलीगन टूल का यूज करना, और यहाँ पे हमने सीखा रोटेट करना, कॉपी करना और पेस्ट करना। नेक्स्ट वीडियो हम और भी बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक शेयर कमेंट जरूर करें दोस्तों। धन्यवाद।